Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आज के फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है आरसीबी बनाम पीबीकेएस। उसके पहले आप सभी को हैप्पी होली, होली की शुभकामनाएं। I hope आप सभी का दिन रंग भरा रहे। तो चलते हैं आज के प्रीव्यू की तरफ। आरसीबी बनाम पीबीकेएस एंड खेला जाएगा ये मुकाबला at the Chinnaswamy stadium in Bengaluru. नया टीम का नाम है Bengaluru, from Bangalore, Royal Challengers Bengaluru है मेरी prediction to win this game. उसके अलावा 60% मिनी, 40% एसएल्स। एक और गेम के लिए वही प्रिंसिपल फॉलो कर रहा हूँ मैं, 50% इन्वेस्टमेंट वाला, क्योंकि वापस ही एक नया ग्राउंड है तो वही हिसाब से थोड़ा सा एडजस्ट करके वहां पे चलेंगे। एक और बड़ा गिव अवे है MyMaster11 पे, ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जरूर जुड़ जाइए। एंड ये जो सारे ऐप्स है, सारे ऐप्स के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से जुड़ सकते हैं, जहां भी आपको पसंद आए वहीं के लिए। Exchange22 पे टॉप लीडर बोर्ड चल रहा है, तो मिस आउट मत करिएगा। कुछ टॉप प्राइजेस हैं एंड आपको क्या करना होता है Exchange22 पे, सिंपली बाय और सेल योर प्लेयर्स. जो भी प्लेयर्स आपको पसंद है आप खरीदिए या बेचिए। अगर आपको लग रहा है अच्छा परफॉर्म खरीद करेंगे तो बाय करिए, एल्स सेल करिए। एंड ऑफ कोर्स आपको ना टीडीएस भरना है ना GST on Exchange22, so ensure you sign up right away and join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. Final teams update सब कुछ आपको वहीं पे मिलेगी। लिंक्स है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, लिंक से ही जुड़िए ताकि आप कोई फेक चैनल से ना जुड़े। And like always, remember to hit the like and comment, share and subscribe if you like this content. Weather report की बात की जाए तो clear weather expected for this game. यहाँ पे एक पूरा मुकाबला हमें देखने को मिलना चाहिए एंड एक अच्छी pitch, belter of a pitch यहाँ कही जा सकती है। एंड रेंज ऑफ स्कोर्स बहुत बड़े आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे आपको कभी कभार दिखती है 170, कभी दिखता है 225 तक के score. So very high variance but small dimensions, तो बहुत सारे रन यहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। बात की जाए एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की, तो मैंने अब तक अथर्व तायडे को इस साइड के स्टार्टिंग 11 में रखा है, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ बेटर बैटिंग पिच है, तो हरप्रीत ब्रार के प्लेस पे यहाँ पे एक बैटर को आना चाहिए। But let's see, maybe Harpreet Brar भी वापस खेल जाए, जो उनका भी परफॉर्मेंस काफी ठीक ठाक था एंड हमें पता है कि उनका एक फेमस मैचअप है जो हम डिस्कस करेंगे आगे। आरसीबी की बात की जाए तो लास्ट गेम से सेम 11 एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, Anuj Rawat into the team and Yash Dayal into the team. तो ये हुई एक्सपेक्टेड 11 की बात। इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड चल रहा है MyMaster11, so don't miss out. Mercedes Benz first prize में यार क्या करना है आपको, खाली जाके लीग ज्वाइन करनी है एंड लीग्स में भी आपका कमीशन बच रहा है। So sign up right away, refer code is FCP। अब चलते हैं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की तरफ।
So we start with the man himself Virat Kohli, of course one of the best in the world. अब जो बेसिक डेटा है वो हम पहले पहले प्रीव्यूज में डिस्कस कर चुके हैं। मेन हम हाईलाइट करेंगे जो है versus team data, at Bangalore data, pitch data and matchup data. बाकी सब प्रीटी मच सेम रहेगा। तो पिच के हिसाब से बात की जाए तो ऑफ कोर्स ये पिच को भली भांति समझते हैं। यहाँ पे बहुत सारे रन हैं इनके एंड ये डेटा यहाँ पे इन्वर्ट हो चुका है for some reason, but at Bangalore है इनके 87 मैचेस में 3000 run at an average of 40 and जो वर्सेस पीबीकेएस वाला डेटा है वो नीचे है, तो इस बात को आप इग्नोर करिए। तो ये हुई विराट कोहली की बात। I think top batter and of course आप पिक कर सकते हैं। कुछ मैचअप्स है जो हम बात करेंगे आगे। फिर बात करें यहाँ पे फैफ डुप्लेसी की वर्सेस पीबीकेएस, ठीक ठाक numbers, 11 matches 465 runs, really really good average, and at Bangalore Bangalore 19 matches 553 runs and 36 average. So really good numbers here. And of course last form last match में काफी अच्छा फॉर्म दिखाया, तो no point taking a chance on him इधर। जीएल में ही आप इन प्लेयर्स पे चांसेस ले सकते हो, वो किस सिनेरियो में ले सकते हो वो हम आगे डिस्कस करेंगे। Rajat Patidar versus PBKS, two matches में 57 रन, बैंगलोर में अब तक खेले नहीं, फॉर्म इनका ठीक ठाक रहा नहीं है। लास्ट गेम में भी एक और डक मार दिया इन्होंने, तो लेट्स सी कैसा गेम जाता है इनका। Glenn Maxwell versus PBKS, six matches 70 run, 17 की एवरेज एंड सिर्फ एक विकेट। जब ग्लेन मैक्सवेल की राइज हुई थी इन दी आईपीएल, वो अगेंस्ट इसी टीम की हुई थी एंड उसके बाद से जब भी उनके सामने खेले हैं कुछ भी नहीं कर पाए हैं। But at Bangalore of course numbers ठीक ठाक है, 13 मैचेस 25 की एवरेज एंड 5 विकेट्स, तो आप फिर भी इनसे 30 टू 40 पॉइंट्स इजीली एक्सपेक्ट कर सकते हो। एंड प्रॉब्लम क्या है, लास्ट गेम में सिर्फ एक ही ओवर डाला था, वो भी ऑन स्लो ट्रैक। ये ट्रैक पे तो इनको स्पिन मिलने से रही, बट कुछ लेफ्ट हैंडर्स है पीबीकेएस के ऑर्डर में, तो मे बी थोड़े एक दो ओवर मिल जाए उन्हें, लेट्स सी कैसा जाता है। बट जिस टाइप का पोटेंशियल है प्लेयर में, इन्हें छोड़ना बहुत ज्यादा risky. Cameron Green at Bangalore one match five run एक विकेट एंड वर्सेस पीबीकेएस अच्छे numbers, two matches 90 run and two wickets. Last game में काफी ओवर्स डाले थे इन्होंने, over and above my expectation and hence ज्यादा इनकी इंपॉर्टेंस अब बढ़ जाती है। जैसे आप देख सकते हो उनका अपॉर्चुनिटी मीटर वहां पे राइट की तरफ गया है। अनुज रावत बहुत ही ज्यादा इंप्रेसिव रहे in the last game, around the leg side काफी अच्छे शॉट्स खेले, थोड़ा ऑन द ऑफ साइड अभी भी सस्पेक्ट कह सकते हैं एंड स्ट्राइक रोटेशन ज्यादा खास नहीं कर पाते हैं। At Bangalore two matches 38 run and versus PBKS one match 21 run. तो जैसे आप देख रहे हैं हम ऑर्डर के नीचे जा रहे हैं बैटिंग के आफ्टर विराट एंड फैफ, तो कुछ कंसर्न्स है in terms of batting strike rate. Dinesh Karthik यहाँ पे आप देख सकते हैं versus PBKS 27 matches 630 run and 32 का एवरेज, ठीक ठाक नंबर्स। एंड एट बैंगलोर बहुत ही बड़ा कंसर्न इनके लिए, 24 मैचेस सिर्फ 337 रन एंड एवरेज बहुत ही ज्यादा खराब। बट लास्ट मैच में कुछ अच्छी झलकियां दिखाई थी। याद रखिए कि इन्होंने कीपिंग नहीं थी करी, कीपिंग की अनुज रावत ने।
करण शर्मा लेगी हैं, इस ग्राउंड पे कितनी हेल्प मिलेगी पता नहीं है, मैंने ज्यादा लेग स्पिनर्स को यहाँ सक्सीड करते हुए नहीं देखा except for Yuzvendra Chahal. But इनके वर्सेस पीबीकेएस 8 मैचेस में 5 विकेट्स, बैंगलोर में विकेट्स अच्छे हैं बट याद रखिए ये डेटा स्क्यूड है एक मैच से। तो अगर आपको लग रहा है कि बहुत बड़ा स्कोर बना देगी बैंगलोर एंड सेकंड बैटिंग में कोलैप्स होगा, वहां पे इनका काम बन सकता है। फर्स्ट फर्स्ट बॉलिंग में मे बी इनके इन्हें खेल के निकाला जाए। अल्जारी जोसेफ 3 मैचेस सिर्फ 1 विकेट वर्सेस पीबीकेएस, अब तक नहीं खेले यहाँ पे, बट बहुत ज्यादा हाई पोटेंशियल प्लेयर हैं। एक्यूरेसी इनके साथ एक कंसर्न है, लास्ट मैच में भी काफी रन्स पड़े, विकेट नहीं मिली, बट I know कि विद पंजाब प्रॉब्लम क्या है कि इतने ज्यादा शॉट्स खेलने जाते हैं कि विकेट्स तो ये किसी ना किसी को दे ही जाते हैं। मोहम्मद सिराज वर्सेस पीबीकेएस ठीक ठाक numbers, 8 matches 8 wickets and Bangalore भी बहुत अच्छा किया है 15 मैचेस में 19 wickets, so overall pretty good numbers here and lethal हो सकते हैं in the power play off the deck. Up front कुछ भी हेल्प रही तो इन्हें बिल्कुल मिलेगी। हमने एक चीज ऑब्जर्व की थी एट चिन्नास्वामी लास्ट ईयर, वो यही थी कि स्टार्टिंग के कुछ ओवर्स में पावर प्ले में थोड़ा ज्यादा मुश्किल था फॉर the batters, तो वहां पे सिराज का रोल बिल्कुल बन सकता है। यश दयाल ऑफ कोर्स इन्हें भी मूवमेंट मिलती है एट द स्टार्ट, बट इनकी एक्यूरेसी कंसर्न है। डेथ में तो आपको पता ही है कि इनके साथ क्या हुआ है पहले, सो अभी के लिए टीम में नहीं रहेंगे क्योंकि एक प्रॉपर बैटिंग पिच होगी ये। जीएल में अगर आप पिच रिपोर्ट में कहा जाता है कि स्टार्टिंग में मूवमेंट है तो वहां आप इन्हें बिल्कुल ट्राई करिए। अब चलते हैं पंजाब किंग्स की तरफ एंड यहाँ पे स्टार्ट करेंगे with Shikhar Dhawan versus RCB. यहाँ पे 25 एंड एक यहाँ पे रिवर्स में skip, sorry, at Bengaluru 9 matches 241 run and 40 का एवरेज शिखर धवन का। वो डेटा वहाँ पे पॉपुलेट नहीं हुआ था तो प्रीव्यू के बीच में जाके वो फिल करके आप लाए यहाँ पे। उसके बाद चलते हैं जॉनी बेयरस्टो की तरफ। ऑफ कोर्स वर्सेस आरसीबी बहुत अच्छे नंबर्स रहे इनके, 4 मैचेस 253 रन एंड 64 का एवरेज। मैचअप्स अच्छे हैं, फॉर्म ठीक ठाक, लास्ट गेम में कुछ खास नहीं कर पाए बट उसके पहले अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं। सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है, स्टार्टिंग से ही हाई रिस्क के खेलेंगे। Prabhsimran Singh versus RCB 2 matches 53 run and 27 की एवरेज, वर्थ कंसिडरिंग मैं कहूंगा, बट uh, जिस तरीके की क्रिकेट खेलते हैं थोड़े in comparison to Bairstow Dhawan थोड़ी सी अब तक क्वालिटी उनकी वो लेवल की है नहीं। Versus RCB Atharva Taide 1 match 4 run but player to watch out for मैं कहूंगा, एंड जो इनकी बॉलिंग टाइप है वो भी है to watch out for versus RCB batters. इस बात का ध्यान रखिए, क्या पता एक आध ओवर आके कर जाए। अगर हरप्रीत बरार खेलेंगे हरप्रीत बरार ने भी पहले आई थिंक दो तीन विकेट्स लिए हैं in front of RCB. I think वो एक ओवर जो था वर्सेस डिविलियर्स वर्सेस कोहली, सबको ही एक ही ओवर में आउट कर दिया था। लियम लिविंगस्टन अच्छे खासे नंबर्स नहीं वर्सेस आरसीबी, फाइव मैचेस में सिर्फ 108 रन, 27 की एवरेज, बड़ी थोड़ी बॉलिंग भी कर लेते हैं तो क्या पता आपको वो मैक्सवेल टाइप की ओवरऑल वैल्यू दे जाए। ऐसे टाइप के ग्राउंड पे इन टाइप को प्लेयर्स को छोड़ना बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं है, not in your small league team, क्योंकि ऐसे प्लेयर्स चल गए तो 80-100 रन अकेले मार जाएंगे। Jitesh Sharma versus RCB, two matches 50 run, not great numbers, but I think in terms of potential अगर जो तीन कीपर्स आपके पास इस गेम में इन टर्म्स ऑफ ऑप्शंस, ये सबसे हाई ऑन पोटेंशियल है मैं कहूंगा, तो डेफिनेटली वर्थ पिकिंग। एंड दोनों टीम्स की आप बॉलिंग कंपेयर करेंगे तो आरसीबी की बॉलिंग थोड़ी सी ज्यादा वीक, तो मेरे लिए अगर कोई player to watch out for है टुडे वो है Jitesh Sharma. Sam Curran versus RCB, five matches five wickets 11 run. Last game में एक ही ओवर किया था बट बॉल से बैट से आके एक 50 plus knock contribution, match winning knock वहां पे खेल के गए थे, तो अब वो हिसाब से तो बिल्कुल इन्हें नहीं छोड़ सकते। जैसे मैं कहता हूँ विद सच प्लेयर्स वो या तो बैट विद या विद द बॉल कुछ तो आपको करके देंगे वो ड्रीम टीम पोजीशन पा जाने के लिए। हर्षल पटेल बहुत बहुत अरसों तक खेले आरसीबी के लिए, three matches two wickets RC versus RCB, बहुत पहले का डेटा। एंड एट बैंगलोर सबसे एक्सपीरियंस अगर कोई बॉलर होगा from the Punjab team at Bangalore, 21 matches 20 wickets Harshal Patel first bowling में definitely worth considering. Last game में भी हमने देखा है कुछ अच्छे सरप्राइज बाउंसर्स डाल रहे थे वो, जो आप एक्सपेक्ट नहीं करते हो from a player who stock ball is the slow ball. Rahul Chahar leggy versus RCB, eight matches में सिर्फ सिक्स विकेट्स, थोड़ा सा परेशान किया उन्होंने कोहली को इन द मिडिल ऑर्डर, तो that will be a matchup to watch out for. But जिस तरीके की बॉलिंग कर रही हैं प्रॉब्लम वही हो जाती है कि स्टार्टिंग में इन्हें विकेट्स लेने में वहाँ पे मुश्किल होती है। अगर ये कॉन्फिडेंस टाइप के बॉलर है, अगर स्टार्ट में विकेट मिल गया तो चल गए, नहीं तो ये ढल गए। सेकंड बॉलिंग में आप डेफिनेटली वर्थ कंसिडरिंग मैं कहूंगा, क्योंकि अगर एक बड़ा स्कोर बना देती है पंजाब तो वहां पे ऐसे टाइप के बॉलर्स का काम ज्यादा बनेगा। Kagiso Rabada all face pacer, बहुत अच्छे नंबर्स वर्सेस बैंगलोर, सेवन मैचेस में 16 विकेट्स एंड एट बैंगलोर एक मैच में चार विकेट्स, तो आई थिंक फर्स्ट या सेकंड बॉलिंग में इन्हें छोड़ना काफी आपके लिए मुश्किल होगा। इवन दो पिच इन्हें खास सूट नहीं करेगी, बहुत ज्यादा रन्स पड़ते हैं यहाँ पे, बट ऐसे टाइप के क्लास प्लेयर्स के लिए पिच उतनी मैटर नहीं करती। Arshdeep Singh five matches four wickets, not great numbers, and यहाँ पे काफी मार पड़ सकती है अगर बैटर्स अपने जोन में आ गए। सो मेरे लिए अभी के लिए एक फिफ्टी फिफ्टी पिक होंगे ये। अब चलते हैं आज के मैचअप्स की तरफ। Faf du Plessis versus Kagiso Rabada, 67 और 47 एंड चार बार आउट हुए हैं। वहां पे फिर है विराट कोहली वर्सेस रबाडा, 27 और 24, सिर्फ 112 का स्ट्राइक रेट एंड तीन बार आउट हुए हैं। Faf du Plessis versus Harshal Patel, 11 of 17, 2 dismissals, and Virat Kohli versus Chahar, 32 of 37 and 1 dismissal.
अब मैं खासी सिर्फ इन प्लेयर्स पे क्यों फोकस कर रहा हूँ वो ये है क्योंकि ज्यादातर इन प्लेयर्स को लेके आएंगे। मैं दिनेश कार्तिक के मैचअप्स या अनुज रावत के मैचअप्स डिस्कस करके कुछ खास कर नहीं पाऊंगा क्योंकि स्मॉल लीग टीम में ज्यादा वो होंगे नहीं। हेंस यही दो प्लेयर्स पे ज्यादा फोकस रखिए जब आप ग्रैंड लीग रोटेशंस कर रहे हैं। उसके अलावा धवन थोड़े आउट ऑफ इंटरनेशनल टच रहे हैं तो उन पे भी आप फोकस वो हिसाब से कर सकते हैं। अब बनाते हैं हमारी आज की fantasy team on the My Master 11 app. And यहाँ पे 49 में आप जीत सकते हो थार, 47 में ग्रैंड लीग लीडर बोर्ड, एक मिनी जीएल भी है, एक 100% विनिंग लीग भी है। ये 1390 वाला आपका जो फेवरेट कॉन्टेस्ट है वो यहाँ पे 1380 में अवेलेबल है, 19 में रॉयल एनफील्ड एंड एक फ्री कॉन्टेस्ट भी है। तो किसका इंतजार कर रहे हो, जल्दी से बना लो अपनी टीम आज की। हम बना लेते हैं हमारी। So keeping section Jitesh Sharma already आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ क्यों। In the batting section Virat Faf, ये होंगे सिर्फ ग्रैंड लीग रिस्क क्योंकि जिस टाइप की कंडीशंस है आप स्मॉल लीग्स में इन्हें नहीं छोड़ सकते। Shikhar Dhawan and Jonny Bairstow, Jonny Bairstow बहुत ही ज्यादा डेंजरस हो सकते हैं यहाँ पे, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। In the allrounder section Sam Curran, Glenn Maxwell, Cameron Green and Liam Livingstone होंगी हमारी टॉप चॉइसेस क्योंकि वापस इनके साथ बैटिंग एंड बॉलिंग की जो पोटेंशियल सीलिंग है बहुत ज्यादा है। जब चलेंगे इनमें से कोई भी एक चल गया तो एंड आपने आपकी टीम में नहीं रहा तो वहीं पे गेम खत्म। बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए, नंबर्स कगीज और रबाडा के बहुत अच्छे, तो मैं जाऊंगा उनके साथ। एंड मेरी सेकंड पिक अभी के लिए होंगे मोहम्मद सिराज क्योंकि उनके भी नंबर्स काफी अच्छे in comparison to the other bowlers. पहले बॉलिंग करते हैं तो अर्शदीप सिंह को कंसिडर कर सकते हो या हर्षल पटेल को भी कंसिडर कर सकते हो। Alzarri Joseph good GL option, Karan Sharma when bowling second, Rahul Chahar when bowling second, Yash Dayal when bowling first. ये जो मैं कह रहा हूँ जीएल के हिसाब से कह रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो अभी के लिए very tempted to go with Glenn Maxwell, but मैं थोड़ा सा कैमरन ग्रीन की तरफ हिंज कर रहा हूँ क्योंकि उनके जो ओवर्स की लाइकलीहुड है वो थोड़ी ज्यादा है, प्लस विद द बैट भी आपको अच्छा काम दोनों ही करके दे सकते हैं। Of course with the bat Glenn Maxwell higher ranked, but अगर बॉलिंग पोटेंशियल की बात की जाए तो maybe little better with Cameron Green based on the last match. Also एक और बात का ध्यान रखिए, लेफ्ट हैंडर्स की बात की जाए with the Punjab top order तो यहाँ पे आपको दिख रहे हैं शिखर धवन, अथर्व ताइडे अगर खेलते हैं but no confirmation, and Sam Curran. तो अगर वहां पे ये बॉलिंग, वहां पे हमें वही ऑर्डर दिखती है तो फिर ग्लेन मैक्सवेल के बॉलिंग के चांसेस बेटर हो जाते हैं। तो ऑनेस्टली थोड़ा सा उन दोनों के बीच में अभी के लिए मैं इन दोनों को सीवीसी मार्क कर रहा हूँ एंड फिर based on Punjab batting order वहां पे हम चेंज कर सकते हैं। एंड यहाँ पे फ्री कॉन्टेस्ट अभी ही ज्वाइन कर रहा हूँ मैं बिफोर आप सब ज्वाइन कर ले। एंड ये है अभी के लिए मेरी टीम। फाइनल टीम मैं बताऊंगा आपको ऑन टेलीग्राम। टेलीग्राम का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Remember to hit the like button क्योंकि आप में से बहुत लोग सिर्फ यही चीज देखने के लिए प्रीव्यू देख प्रीव्यू तो देखते नहीं, सिर्फ यही टीम देखने के लिए आते हो। आप चलते हैं आज के जीएल ऑप्शंस की तरफ एंड उसके बाद होगा आपका हैप्पी होली।
Grand league options, low select dark horse picks, Harshal Patel bowling first, Jonny Bairstow already बता चुका हूं क्यों, and high select dropper's bomb Arshdeep Singh. Upfront movement हुई, फर्स्ट बॉलिंग करें तो फिर मैं मे बी चांस ना लूं। Grand league captaincy vice captaincy choices, batting first Dhawan and Liam, batting second bowling first Virat Kohli, and in both scenarios Maxwell, Faf and Green तीनों एकदम हाई पोटेंशियल चॉइसेस। एकदम ही लेफ्ट फील्ड जाना है तो कगीसो रबाडा के नंबर्स बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं, थोड़े टीम्स में उन्हें भी सीवीसी ट्राई कर सकते हो। तो ये रहा हमारा आज का preview. Thank you so much for tuning in. Remember to hit the like button and join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram for all the final updates. Wish you a very happy Holi once again. Have a great day and जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए।